हेलो एवरीवन, आज है 26 अप्रैल और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Subex लिमिटेड के बारे में। 37 रुपीज़ का शेयर है और ऑपरेटरों का काफ़ी मनपसंद शेयर कह सकते हो आप इसको। ऑपरेटर ने बड़ा गेम खेला था, पेनी स्टॉक हुआ करता था, बड़ी रफ्तार लेकर आए यहाँ पर, लेकिन उसके बाद इस शेयर को नीचे की तरफ धकेलते जा रहे हैं और जब बहुत नीचे टूट जाएगा तब दोबारा जो ऑपरेटर है वो यहाँ पर सक्रिय हो जाएंगे, दोबारा ऊपर की तरफ लेके जा सकते हैं फ्यूचर में। लेकिन अगेन मैं कह रहा हूँ थोड़ा सा संभल के रहिएगा। वीडियो में हम बातचीत करेंगे Subex को लेकर कि क्या चल रहा है और मौके हैं कि नहीं। वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Subex लिमिटेड 37 रुपीज़ का शेयर है ये, और पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में यहाँ पर 10 से 11% का ग्रोथ भी देखने को मिला है। 30 रुपए का हो गया था, 42 पे पहुंचा, दोबारा क्या हुआ, टूट रहा है। एक साल की भी अगर हम बात कर ले तो देखो ये चीज़ देखने को मिली भी है, 32% की गिरावट है, 72 तक लेके गए थे, बाद में लगातार टूटता गया, 30 रुपए तक का लो बनाया था इसने हाल फिलहाल में, तेजी आई फिर टूट रहा है। लेकिन 3 साल का अगर आप ग्राफ देखो तो भैया बहुत बढ़िया सफर देखा है इसने। 3 रुपए का शेयर था ये, 3 रुपए का जो भागता ऊपर चला गया, 72 पे गया, फिर लगातार ये टूट रहा है। जब यह शेयर आपको 5-6 रुपए के आसपास मिल रहा था तब डेफिनेटली मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन थी भी सही, और मैंने ये कहा था कि देखो यहाँ पर वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा हाई देखने को मिल रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ भी यहाँ पर ट्रेड कर रही है, तो डेफिनेटली ये ऊपर की तरफ भागेगा। लेकिन जैसे ही इसने 50 का लेवल क्रॉस किया तब से मैंने कई सारे वीडियोस बनाए थे इसके ऊपर और मेरी एक ही कमेंट्री थी, बेचो और भाग जाओ। रीज़न सिंपल था कि जिस तरीके की तेज़ी यहाँ पर आई थी उस तरीके का ग्रोथ इनके प्रॉफिट्स में और इनके आ, कह सकते हैं कि रेवेन्यू में देखने को नहीं मिला था। दूसरी और ये चीज़ भी यहाँ पर थी कि अगर मैं कंपनी की बात करने जाऊँ, ठीक है, तो यहाँ पर शेयर होल्डिंग पैटर्न जो है वहाँ पर सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर्स के द्वारा खरीदारी देखने को मिली थी और बाकी लोग बेच रहे थे जब ये ऊपर की तरफ जा रहा था। तो जाहिर सी बात है ऐसी हालत में पंप एंड डंप वाला स्कीम काम करता है। ऑपरेटर हमेशा पेनी स्टॉक को कभी-कभी टारगेट करते हैं, ऊपर लेके जाते हैं, पंप करते हैं, फिर ऊपर से डंप करना शुरू करते हैं और फिर रिटेल इन्वेस्टर ऐसे में फंस के रह जाते हैं। और यही हुआ है, टूट के बिखरा है ये शेयर। वीडियो में अब हम बातचीत भी करेंगे कि क्या इन छोटी मोटी तेजी, मतलब अभी जो दोबारा 30 से 40 का सफर तय किया, क्या भरोसा कर सकते हैं कि नहीं? तो मेरे हिसाब से भरोसा कब कर सकते हैं वो उसके बारे में हम बातचीत करेंगे। तो आप देखिए स्मॉल कैप शेयर है ये, 2125 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम अगर मैं देखूं तो वॉल्यूम ज़्यादा है नहीं, मुश्किल से 21 लाख के आसपास के वॉल्यूम्स हैं इसके, 21 लाख के आसपास के वॉल्यूम्स देखने को मिल रहे हैं। और जो सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट है इनके लिए वो ये है कि इनके रेवेन्यू जो है वो कम हो रहे हैं और प्रॉफिट और ज़्यादा कम हो रहे हैं। जो प्रॉफिट इन्होंने दिसंबर, मतलब पिछले साल दिसंबर क्वार्टर में साढ़े आठ से पौने नौ करोड़ का जो प्रॉफिट था वो अब कम हो होकर 2 करोड़ पर पहुंच चुका है। तो धीरे धीरे कंपनी का प्रॉफिट टूट रहा है, कंपनी के मार्जिन टूट रहे हैं। तो सबसे बड़ी वजह यही है कि कंपनी के प्रॉफिट भी सही नहीं है, मार्जिन भी सही नहीं है। एफ आईज बेच के भाग चुके हैं। 0.60% की होल्डिंग जो दिसंबर में थी अब 0% है, कुछ भी नहीं है एफ आईज के पास। यहां पर Subex को लेकर एक खबर देखो, Subex को लेकर कई सारी खबरें बीच बीच में आपको देखने को मिलेगी और मैंने हमेशा कहा है कि ऑपरेटर इन खबरों को जिंदा रखेंगे और न्यूज़ प्लांट करेंगे। जब Subex 3 से 70 पे पहुंचा था तब न्यूज़ ही प्लांट की गई थी उस वक्त, और इसी वजह से वॉल्यूम्स भी आपको ज़्यादा देखने को तब मिल भी रहे थे। यहाँ पर आप देखो कि Subex urge telecom to open the AI black box of benefit. तो देखो Subex अगर हम बात करने जाए तो सॉफ्टवेयर कंपनी है and made a shift towards providing solution based of artificial intelligence after concluding such offering could play a vital role in revenue generating and cost reduction in telco industries. देखो खबरें डेफिनेटली आपको देखने को मिली कि भैया एआई की कंपनी है, एआई की कंपनी है, और डेफिनेटली मैं मानता हूं कि artificial intelligence would be the next big thing, लेकिन Subex वो लेकर आएगा ये कहना मुश्किल है। Subex की वेबसाइट पर अगर आप जाओ तो डेफिनेटली कंपनी अच्छी चीज मतलब सर्विसेज जो है वो अच्छी ऑफर करती भी है। फ्रॉड सिक्योरिटी के सामने नेटवर्क एनालिसिस की बात करें, आईओटी की बात करने जाए, हाइपर सेंसिस की बात करने जाए, बिजनेस अश्योरेंस की बात करें तो कंपनी का बिजनेस अच्छा है, ठीक है, लेकिन बिजनेस उतना बड़ा नहीं है इनका, बल्कि इनके रेवेन्यू कम हो रहे हैं और फ्यूचर में इस सेक्टर में इनके कंपटीशन बढ़ेंगी। सरप्राइजिंगली 100% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, according to money control user 100% लोग। और देखो पंप एंड डंप स्कीम अगर आप देखो तो Subex में अगर आप देखो तो क्या हो रहा है यहाँ पर, इनसाइडर ट्रांजैक्शन अगर आप देखो तो क्या हो रहा है यहाँ पर, मार्च में बिकवालियां ही देखने को मिली है, वो भी Subex के employee welfare ESOP benefit trust से बिकवाली हुई है। यहाँ पर कंपनी के डेजिग्नेटेड पर्सन है वो भी लाखों में शेयर्स बेच रहे हैं, कनेक्टेड पर्सन भी बड़ी क्वांटिटी में बेच रहे हैं, और ये बहुत दूर की बात नहीं है, पिछले महीने की ही है ये डेटा।
इकतीस मार्च 2022, 25 मार्च, 23 मार्च, 23 मार्च, 23 मार्च, 21 मार्च। तो भैया लोग बेच कर निकल रहे हैं Subex से। यहाँ पर देखो रेवेन्यू स्टेडी हो चुके हैं इनके, कोई ग्रोथ नहीं आई है रेवेन्यू में, लेकिन फिर भी शेयर प्राइस में बहुत बड़ी ग्रोथ थी। प्रॉफिट्स अगर आप देखो तो कंपनी का 51 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था फाइनेंशियल ईयर 2021 में, लेकिन अब प्रॉफिट इनका क्वार्टरली 2 करोड़ में सिमट चुका है। तो देखो पहली चीज तो ये कि मैं कब यहां पर बाइंग इंडिकेटर क्या है, तो देखो पंप एंड डंप की शुरुआत कब होगी यहां पर, मतलब तेजी लाने की शुरुआत कब होगी। जो आपको यहां पर वॉल्यूम्स अभी के लिए सिर्फ 21 लाख देखने को मिल रहे हैं वो करोड़ों में चले जाएंगे। तो मान लो कि भैया अब यहां पर तेजी आने वाली है, ठीक है। दूसरी चीज, ऑपरेटर जो है वो गेम खेलेंगे ही खेलेंगे यहां पर, तो एकदम से ये मत सोच लेना कि यार मौका चूक जाएगा तो मैं खरीद लूं, मत खरीदना इसको, ठीक है। खरीदने का जो बेस्ट इंडिकेटर मेरे हिसाब से है वो इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स हैं। अगर कंपनी दोबारा से पिछले क्वार्टर के मुकाबले अगर अच्छा मुनाफा कमाना शुरू कर देती है तो मैं भरोसा करूंगा इसके ऊपर। अगर Subex मार्च क्वार्टर में, मतलब अभी जो क्वार्टर आएगा उसमें अगर 3-4 करोड़ का प्रॉफिट कमाती है तो मैं थोड़ा बहुत भरोसा कर सकता हूं इसके ऊपर। तब तक के लिए मैं Subex को यही कहूंगा कि भैया अभी मौके नहीं है यहाँ पर। और आप खुद देखो जून से लेकर अब तक बड़ी खरीदारी आपने और हम ही ने करी है। 42% की होल्डिंग थी, अब 50% पर आ चुकी है। और कोई बड़ा फंड हाउस हाथ नहीं डाल रहा है Subex में, कोई बड़ा फंड हाउस हाथ अभी के लिए नहीं डाल रहा है। तो यही कहूंगा कि जल्दबाजी मत करना, कोई मौका हाथ से छूटा नहीं जा रहा है। न्यूज के चक्करों में पड़कर खरीदारी मत करने लग जाना। यहां पर खरीदारी करने का इंडिकेटर यही है कि कंपनी का प्रॉफिट बढ़ना चाहिए। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब करें। और Subex लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.